मुझूद यहाँ पर सभी नर्मिर्वाचेत लोकसभा के माननिय सांचस सदस्यों का स्वागत करते हुए मैं मेरे प्रधान मंत्री आधनिया नरेंद्र मोदी जी को बधाई देता हूँ आपकी वज़ा से NDA को ये प्रचन जीत हासिल हुई है इसका श्रे आपको जाता है सर आप भी में वो इच्छा शक्ती थी कि जिसने इतिहास में इस तरीके की प्रचन जीत को दर्च कराने का काम किया ये कोई सामाने बात नहीं थै कि लगातार तीसरी बार प्रधान मंत्री जी के नेत्रेतों में इंडिये को इतनी बड़ी जीत मिलती गई हम लोग सर जब छेतरे में जाते थे आपके नाम पर जिस तरीके का उस्सा देखने को मिलता था ये हम सब के लिए गर्व की बात होती थी कि हमारे नेता एक ऐसा नेत्वत करता हम लोग के पास है जिसको लेकर जनता में विश्वास है आपी की बज़ा से सर आज दुनिया के सामने हम लोग गर्व से कहते हैं कि भारत देश की पांचवी सबसे बड़ी अर्थ विवस्ता बना तो ये देन आपकी है भारत की जनता को सर आप पर पूरा विश्वास है आपी में सर वो इच्छा शक्ती है जो गाउं और शेहर की दूरी को मिटा सकता है आपी में वो इच्छा शक्ती है जो अमीर और गरीबी के फासले को पाड़ सकता है आप ही में वो इच्छा शक्ती है सर जिसने ये लक्षे रखा की 2047 तक भारत को हम लोग विक्षे देश बनाएंगे और भारत को विक्षे देश बनाने की और आप ही हम लोगों को लेकर चल सकते हैं मैं यहां इस सदन में मौझूद तमाम वरिश नेताओं का अभिवादन करते वे मैं चिरागपासवान जो यहां पर प्रस्ताव माननिय रक्षा मंत्री जी आदनिय राजना सिंग जी के द्वारा आया है मैं चिरागपासवान मेरी पार्टी लोग जन्शक्ती पार्टी रामविलास की तरफ से एंडिय संसद्य दल के नेतापद पर श्री नरेंद्र मोधी जी के नाम का समर्थ संकरता हूँ मैं इतना जरूर कहूंगा सर, मेरे नेता, मेरे पिता, आदनिय रामविलास पासवान जी ने एक सपना देखा था और उन्होंने हमेशा कहा था कि मैं उस घर में दिया जलाने चला हूँ जिस घर में सधीयों से अंधेरा है मुझे लगता है उनके इस सपने को उनके इस लक्षे को और करोडों देशवासियों को अंधकार से निकालने की उमीद एक मात्र आप है सर इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार जैहन